नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Atul srivastava और स्वागत है आपका Nexus GS में। NCERT ज्योग्राफी चल रही है, ज्योग्राफी की NCERT चल रही है, उसमें जो लेक्चर है वो लेक्चर नंबर सिक्स है और आज का जो हमारा टॉपिक है हमारा देश भारत टॉपिक है। इस टॉपिक से जितने भी क्वेश्चन बनेंगे आपके एग्जामिनेशन में उन सारे क्वेश्चंस को इसी टॉपिक में करा दिया जाएगा। इसके पहले जो टॉपिक था उसमें हम लोगों ने डिस्कस किया था पृथ्वी के प्रमुख स्थल रूपों के बारे में। तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारा टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा, आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं और वहाँ पे सारी नोटिफिकेशन जो है वो Nexus GS की आती रहती हैं। चलिए, पहला क्वेश्चन है, भारत का कौन सा द्वीप प्रवाल द्वीप है? तो लक्षद्वीप, अंडमान द्वीप, निकोबार द्वीप और पंबन द्वीप। क्या है इसमें सही? देखिए, भारत में दो द्वीप समूह हैं, अंडमान निकोबार और लक्षद्वीप। लक्षद्वीप समूह अरब सागर में स्थित है और यह केरल के तट से कुछ दूर स्थित प्रवाल द्वीप है। अंडमान और निकोबार द्वीप समूह जो है भारत के दक्षिण पूर्व दिशा में बंगाल की खाड़ी में स्थित है। तो कुल मिलाकर क्या आंसर सही होगा इसका? पहला ऑप्शन सही होगा, मतलब ए ऑप्शन इसका सही होगा, लक्षद्वीप सही होगा। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट पे आ जाते हैं और क्या चीज़ें हैं। भारत की स्थलीय सीमा कितने देशों के साथ जुड़ी हैं? तो ये आपको पता है कि आपका यूपी पीसीएस में भी पूछा जाता है। इवन आप सोच सकते हैं स्टेट लेवल के एग्जामिनेशन में लगातार इस टॉपिक से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो टॉपिक कितना इंपॉर्टेंट है। तो भारत की स्थलीय सीमा कितने देशों के साथ जुड़ी हुई है? तो ये जुड़ी हुई है, भारत की जो स्थलीय सीमा है वो लगभग से सात देशों के साथ जुड़ी हुई है और ये देश हैं चीन, नेपाल, भूटान, म्यांमार, पाकिस्तान, बांग्लादेश और अफगानिस्तान। ठीक है, तो क्या आंसर सही होगा? डी ऑप्शन सही होगा। नेक्स्ट है, कर्क रेखा किन राज्यों से होकर गुजरती है? तो पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कितने लोग, कितने राज्यों से होकर ये गुजरती है। को कर्क रेखा जो है देश के लगभग मध्य भाग से होकर गुजरती है और यह रेखा जो है भारत के करीब आठ राज्यों से होकर गुजरती है, जिसमें आपका गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम आते हैं। डायरेक्टली क्वेश्चन ये भी पूछा जाता है कि कितने राज्यों से होकर गुजरती है, तो आठ राज्यों से होकर गुजरती है। फिलहाल इसका जो आंसर होगा वो क्या सही होगा? इसमें गुजरात, राजस्थान, त्रिपुरा, मिजोरम सारे के सारे हैं, मतलब उपयुक्त सभी आंसर सही होंगे। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से भारत के कौन से राज्य तीन तरफ से अंतर्राष्ट्रीय सीमाओं से घिरे हुए हैं? ये भी आपका पूछा जाता है स्टेट लेवल के एग्जामिनेशन में या फिर जो आपका वनडे एग्जामिनेशन होते हैं उनमें भी। फिलहाल जो स्टेट लेवल के एग्जामिनेशन है और यूपीएससी उनके ऊपर फोकस है और उन्हीं के बारे में चीज़ें बताई जा रही हैं। तो निम्नलिखित में से भारत के कौन से राज्य तीन तरफ से, कौन से राज्य भारत में तीन तरफ से अंतर्राष्ट्रीय सीमाओं से घिरे हुए हैं? मणिपुर, असम, सिक्किम, त्रिपुरा। क्या क्या घिरा हुआ है?
तो इसमें जो सिक्किम है और त्रिपुरा है वो घिरे हुए हैं। सिक्किम और त्रिपुरा जो है तीन तरफ से दूसरे देशों के साथ अपनी सीमा साझा करते हैं। सिक्किम जो है नेपाल, भूटान और चीन से तीन तरफ से घिरा हुआ है, जबकि त्रिपुरा जो है बांग्लादेश से तीन तरफ से घिरा हुआ है। तो क्या आंसर सही होगा? इसमें थर्ड ऑप्शन सही होगा, मतलब सी ऑप्शन सही होगा, तीन और चार। निम्नलिखित में से भारत की सबसे लंबी स्थलीय सीमा किस देश के साथ लगती है? बहुत बार पूछा गया है आपके एग्जामिनेशन में। भारत की सबसे लंबी स्थलीय सीमा जो है बांग्लादेश के साथ लगती है और सबसे छोटी जो स्थलीय सीमा है वो किसके साथ लगती है? अफगानिस्तान के साथ। नेक्स्ट है, भारत की स्थलीय सीमा कितने देशों के साथ जुड़ी है? भारत की स्थलीय सीमा कितने देशों के साथ जुड़ी है? तो सात देशों के साथ जुड़ी है। तो ये रहे आपके आज के क्वेश्चंस। तो होपफुली आपको ये सारे के सारे क्वेश्चंस आते रहे होंगे। इस टॉपिक से यही क्वेश्चन बन सकता है। और इसके बाद जो नेक्स्ट टॉपिक होगा उसमें हम लोग क्या डिस्कस करेंगे उसके बारे में भी मैं बात कर लूँ। ये आपका NCERTs की सीरीज़ चलाई जा रही है, अभी क्लास सिक्स चल रहा है, जिसमें जो नेक्स्ट टॉपिक होगा वो भारत मतलब जलवायु, वनस्पति तथा वन्य प्राणी के बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। और ये टेस्ट सीरीज़ जो है, ये आपका जो सीरीज़ है Nexus GS के यूट्यूब चैनल पर आपको मिल जाएगी। सारी की सारी चीज़ों को एक प्लेलिस्ट में डाला गया है। अगर आप टाइप करोगे Nexus GS geography NCERT तो आपको प्लेलिस्ट ही डायरेक्टली मिल जाएगी। चलिए, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारा टेलीग्राम चैनल का आपको लिंक मिल जाएगा, उस लिंक को आप ज्वाइन कर सकते हैं। सारी की सारी नोटिफिकेशन, नया बैच की जानकारी, एवरीथिंग आपको सारी की सारी इन्फॉर्मेशन मिलती रहेगी। चलिए फिलहाल के लिए इतना ही। Thank you so much.